हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फ़िश फ्राई की रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा सिंपल और टेस्टी बनती है। आज मैंने यहाँ पे पॉम्फ्रेट फ़िश का यूज़ किया है। आप इस ये रेसिपी किसी और फ़िश के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा यमी बन के तैयार होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने आठ पीस लिए हैं पॉम्फ्रेट फ़िश के। इसे, इसमें अब सबसे पहले हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसमें हम डालेंगे आधा स्पून हल्दी। अब हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच हम डालेंगे यहाँ फ़िश फ्राई मसाला। अगर आपके पास फ़िश फ्राई मसाला नहीं है तो आप घर में जो आप मसाला यूज़ करते हैं वो डाल सकते हैं। इसमें मैं डालूँगी अभी आधा नींबू का रस और आधा स्पून नमक। इस सबको हम बहुत अच्छे से अभी मिक्स करके लेंगे। ये मसाला हर एक फ़िश को बहुत अच्छे से अंदर तक लगना चाहिए, इसीलिए हर एक फ़िश को ये मसाला बहुत अच्छे से लगा ले। ये देखिए, ये मैंने हर एक फ़िश को अच्छे से मसाला लगा लिया है। अब हम इसे ढक के आधे से एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पे हम सूजी की कोटिंग बना लेंगे। उसके लिए मैंने आधा कप सूजी लिया है। ये मैंने एकदम बारीक वाला सूजी लिया है। उसमें मैंने डाल दिया दो चम्मच, दो बड़े चम्मच चावल का आटा। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी। अब डालेंगे आधा स्पून लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब इस सबको हम अच्छे से मिक्स करके लेंगे। ये बाहर से कोटिंग को भी अगर हम नमक मिर्ची लगाएंगे तो फ़िश का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ये हमारा आउटर कोटिंग, जो बाहर का कोटिंग है, वो बनके तैयार है। अब हम फ़िश को इसे लगा लेंगे। ये बहुत अच्छे से लगाना है। ये देखिए, हर जगह से अच्छे से इसे लगा ले। अब यहाँ एक पैन में हमने तेल गरम करने रख दिया है। इसमें अब हम ये फ़िश फ्राई करने रख देंगे।
ऐसे ही मैं एक और फिश फ्राई करने रख देती हूँ। ये देखिए, एकदम लो फ्लेम पे अब इसे एक से दो मिनट के लिए पकने देना है। दो मिनट हो चुके हैं। अब इसे सावधानी से पलट ले। ये देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं। अब फिर इन्हें एक से डेढ़ मिनट के लिए पकने के लिए रख दें। ये फ्राई फ्राई हो चुका है। ये देखिए कितना मज़ेदार लग रहा है। आप ये किसी भी फ़िश के साथ ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you for watching.